डाक्टर जी तायराड ग्लांड की कमी से लेंगिकता में किस प्रकार के दोश होते हैं? हमारे शिरी में ठायराड ग्लांड का बहुत इंपोर्टनस है क्योंकि हमारे शिरी में सब कुछ अल फंक्शनस ठायराड पर आधारत हैं? दिमाग हो, हाट हो, या कोई भी हो, सब कुछ ठायराड ग्लांड पर आधारत हैं? वेई से ही शारिरिक विकास पर भी उसका बहुत असर होता है थाराड ग्लैंड उसके बच्चपन से भी थाराड ग्लैंड का दूसु उमच्छ इंपर्टनस है वो बच्च्च या बच्ची, बालिका, कोई भी हो बालक हो बालिका हो कोई भी हो वो तो उसका विक्षारियृ का विकास या मान से विकास शारिरिक विकास या माणसे वकास दोनों कमिलें, बालिका या बालक, जो कोई भी वो, वो तो इवावस्ता में पहुंचना है, हिवा वस्ता में पहुंचना के लिए शारियरिक विकास वाना जरूरत है शारियरिक विकास के लिए थाइराड गिलांड का थाइराड गिलांड का थाइराड गिलांड बहुत इंपार्ट है बहुत प्रयूंकता है, क्योंकि उस में से जो हॉर्मोन थायराडग गिलानी दिर होता है, थायराडगी दे ह्वाटा निकलता है, वो हार्मोन बालक को बड़ा होने के लिए, बड़ा उसके ग्रोथ के लिए, बहुत अक्या होता है बाली कमें वेचे बाली कमें तो वो उसको मेंस्स आना है महीन आना है रजोधर्मा आना है रजोधर्माने के लिए हार्मोंस की इंपार्टेस है थाइराड हार्मोंस की कमी होतों बहुतों विकास नहीं होता है शारिवकास नहीं होता रजोधर्मा आएगा नहीं रजोधर्मा के लिए थायराड हर्मन की इंपार्टेस है इसलिए वैसा ही नहीं यह बहुत विवावस आ गई बहुत विस उमर बढ़ गई उसमें अंड निकलना है अंड नहीं थायराड हर्मन की कमी हो तो अंड नहीं निकलेगी वैसे कि विवक्त में उसमें तो शुक्राण निकलना है श श्यारिक विकास, मान स्विकास की कमी हो जाएता है, उसमें तो बहुत नक्सार होता है, उसमें तो काहला में तो अंदर नहीं नेकलेगी, पुरिश में तो स्वक्रान नेकलेगी, उसमें इस विजए से वो रीप्रड़क्शन नहीं होगा, इस थायराड गांड का बहुत बादने से उस्पाइब कर्के दो प्रॉपिज दावनोगे नूंगा है और कुछ वीडियों के लिए गृपया हमारे चानल को सब्सक्रेब कीजिए और नीचे हुए घंटे के निशन पर दबाईए